हेलो दोस्तों, नमस्कार। आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास और इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे Cloze Test. पिछले कुछ क्लासेस में भी मैंने मेंस को बेस मानते हुए Cloze Test और पैसेज की क्लासेस आपको प्रोवाइड करवाई हैं। बीच बीच में उसमें कुछ क्वेश्चंस कॉमन एरर्स के भी थे और वो कैप बेस्ड क्वेश्चंस भी थे। तो वो सीरीज़ जो चल रही है उसके सारे वीडियोज़ आपको ज़रूर से देखने हैं और उसके लिए आपको प्लेलिस्ट देखना है। प्रैक्टिस क्वेश्चंस के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर आपको तमाम जो वीडियोज़ अब तक हमने SSC Mains के लिए जो प्रोवाइड करवाए हैं वो सब मिल जाएंगे। तो यहाँ पे Cloze Test है और इसको कैसे अप्रोच करना है वो तो आप समझ ही गए होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Green growth dash to be a central pillar of India's overall development trajectory. सबसे पहले तो ट्राजेक्टरी वर्ड जो है ना, इसका मीनिंग लिख लीजिए, पाथ होता है। ट्राजेक्टरी का मतलब क्या होता है? पाथ, ठीक है। तो कह रहा है कि ग्रीन ग्रोथ मतलब हरियाली हो चारों तरफ, ग्रीन ग्रोथ का मतलब यही है। या फिर यूँ कहें कि आ, मतलब ऐसे कुछ चीज़ें जो कि ग्रीन हाउस इफेक्ट डालती है या फिर कहीं पोल्यूशन फैलाती है, उन सबको हटाया जाए। तो ग्रीन ग्रोथ जो है dash to be a central pillar, ये सेंट्रल पिलर, अब सीज का मतलब तो हो गया है कि अब बंद हो गया है, इसको सीस पढ़ते हैं वैसे, सीस है ना, और इसका मतलब होता है कम टू एन एंड या फिर फिनिश हो जाना। कंटिन्यूज का मतलब जारी है, सीजेस का मतलब है जब्त करना, कन्फिस्केट करना, छीनना, स्नैच करना, और इज है इसका मतलब है। अब मान लो कि मैं लगाता हूं is to be, वैसे तो ग्रामर के आधार पर कोई सा भी नहीं काट पाओगे क्योंकि यहाँ पे ग्रोथ है वो सिंगुलर है और वर्ब भी कैसी आएगी, सिंगुलर आएगी अगर प्रेजेंट में है तो। और ये सारी ही वर्ब्स जो ले रखी हैं ऑप्शंस में वो सब के सब क्या हैं, सिंगुलर हैं। तो फिर क्या किया जाए? तो फिर इसका एक तरीका है कि आप इसका मीनिंग जानिए। <clears throat> ये दोनों नेगेटिव वर्ड्स हैं, ठीक है, और अगर थोड़ा सा आगे और पढ़ते हैं तो समझ में आएगा कि जो फाइनेंशियल ईयर है, एफ वाई का मतलब फाइनेंशियल ईयर होता है, वित्त वर्ष होता है। तो वित्त वर्ष जो 2024 का बजट स्पीच है उसमें आउटलाइन रखी गई सेवरल न्यू प्रायोरिटीज, मतलब अनेकों नई प्रायोरिटीज की बात की गई, अनेकों नई प्राथमिकताओं की बात की गई। But dash a truly green economy path, लेकिन वास्तव में अगर ग्रीन इकोनॉमी पाथ आपको चाहिए है, ठीक है ना, तो वो इकोनॉमी पाथ जो है कंसिस्टेंट एफर्ट्स। अब इसका मतलब मानिए कि यहाँ पे क्या कहना चाह रहा है कि ये आपको लक्ष्य प्राप्त करना है और इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए ये चीज़ कारगर रहेगी, ये एक कंट्रीब्यूट करने वाला फैक्टर रहेगा। तो इसका मतलब ये हुआ ना कि आप ये तो नहीं कह सकते कि ग्रीन ग्रोथ जो है बंद हो गई है, भारत का सेंट्रल पिलर नहीं रही है, ये तो नहीं हो सकता, क्योंकि आगे कह रखा है कि अगर आपको ऐसा चाहिए तो इसको ऐसा करना पड़ेगा, ठीक है। इसका मतलब ये जो नेगेटिव वर्ड्स हैं वो तो आप काट ही सकते हैं, तो सीजे चला गया और सीस चला गया। इज नहीं कर सकते क्योंकि is to लगाते हो तो कोई पेंडिंग एक्शन हो फ्यूचर का उसके लिए लगाते हैं। जैसे मैं कहूँ I am to teach a new topic, he is to attend the ceremony, ऐसे वाक्य जिसमें आप कहें कि उसे ऐसा करना है, मुझे ऐसा करना है, आपको ऐसा करना है, उसके लिए लगाते हैं। तो अगर is to be a central pillar का मतलब है कि इसे बनाया जाना है, ऐसा मीनिंग निकलेगा कि ग्रीन ग्रोथ जो है is to be, वो होनी है, अभी तक नहीं रही है लेकिन आगे होगी, ऐसा ऐसा कह रहा है ये। तो यहाँ पे कंटिन्यू ज़्यादा अप्रोप्रिएट है, इसका मतलब अभी भी बनी हुई है, ठीक है, तो भारत के ओवरऑल डेवलपमेंट ट्राजेक्टरी का संपूर्ण विकास की अगर बात करें तो ग्रीन जो ग्रोथ है वो एक लगातार सेंट्रल पिलर, एक मुख्य आधार बना हुआ है। अब कह रहे हैं कि वित्त वर्ष 2024 का जो बजट स्पीच है उसने आउटलाइन क्या किया, सेवरल न्यू प्रायोरिटीज, अनेकों नई प्राथमिकताओं को इसने आउटलाइन किया। लेकिन कह रहा है कि dash a truly green economy, अब यहां पे क्या आएगा, dash a truly green economy path, तो जो वास्तव में ग्रीन इकोनॉमी वाला जो पाथ है, पाथ से संबंधित क्या लगा सकते हो आप? देख रहे हैं चारों में ही क्या है, आईएनजी फॉर्म है, तो ग्रामर के बेसिस पर तो ये भी नहीं काट पाओगे आप। फिर आप मीनिंग के बेसिस पर जाइए, ये जो रेज होता है आर ए जेड ई, इसका मतलब होता है डिमोलिश करना या डिस्ट्रॉय करना, नष्ट करना या ढहाना, डिमोलिश या डिस्ट्रॉय, नष्ट करना या ढहाना। बचे तीन ऑप्शन, इसमें ड्राइव जो है, ड्राइविंग पाथ कह नहीं सकते आप, ड्राइविंग पाथ को ड्राइव थोड़ी कर सकते हो, ड्राइव वैसे चलाना भी होता है, खदेड़ना भी होता है, ठीक है, खदेड़ना कहीं से रिमूव करने को भी कह सकते हैं। बचे ये दो, having a truly green economy path, ये हो सकता है कि ऐसा मार्ग, और पेविंग, ये तो बिल्कुल एक फ्रेज होती ही है, पेव द वे एक फ्रेज होती है, इसका मतलब होता है रास्ता तैयार करना, एक प्रकार से एक मंच तैयार करना, इसको बोलते हैं किसी चीज में सहयोग करना। तो ये एक फ्रेज है फिक्स, पेव वे या पेव पाथ। तो यहां पे आप करिए क्या, पेविंग। तो कह रहा है कि ठीक है, ग्रीन ग्रोथ जो है वो भारत के संपूर्ण विकास का एक सेंट्रल पिलर अभी भी है, बना हुआ है। जो वित्त वर्ष 2024 का बजट स्पीच आया उसमें बहुत सारे नए प्रायोरिटीज के बारे में बात की गई, लेकिन अगर आप वास्तव में ग्रीन इकोनॉमी पाथ को पेव करने की बात करते हैं तो उसके लिए क्या चाहिए आपको, उसके लिए आपको चाहिए कंसिस्टेंट एफर्ट। अब मैंने देखो ये सेंटेंस ट्रांसलेट करके ही बता दिया, और वैसे अर्थ भी यही निकलेगा चाहिए, क्योंकि ऐसा ही मीनिंग दे रहा है, रेफरेंस देखकर, कॉन्टेक्स्ट देखकर आप समझ गए होंगे। तो यहाँ पे कौन सी चीज़ आएगी, आपको यहाँ पे देखना था पेविंग, ठीक है। अब ये सब्जेक्ट हो गया, इसकी वर्ब चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि जब वर्ब के साथ में आईएनजी होता है तो उसे हम बोलते हैं जेरेंड कह सकते हैं, अगर वो सब्जेक्ट बन रहा है तो। दो बातें समझनी है, एक तो आईएनजी होगा तो जेरेंड है, लेकिन आईएनजी होना ही ये नहीं है कि यही कोई एक संकेत है जेरेंड होने का, जेरेंड होने के लिए सब्जेक्ट होना भी जरूरी होता है। तो यहाँ पे ये सब्जेक्ट भी है, इसकी वर्ब चाहिए तो जेरेंड है, और जेरेंड के साथ में जब वर्ब लगाते हैं तो कैसी आती है साहब, सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। सिंगुलर वर्ब लगाओगे इसका मतलब कौन सा काट दूं इसमें से, इसमें से देखिए ये कट सकता है, ये रिक्वायर्स और नीड्स दोनों ही आ सकते हैं, नेसेसरी और नेसेसिटी ये दोनों कट सकते हैं।
नेसेसिटी भी कर सकता है, नेसेसरी भी, क्योंकि यहाँ पे वर्ब चाहिए आपको, ठीक। अब बच्चे आपके पास दो ऑप्शंस, नीड्स आएगा कि रिक्वायर्स आएगा, तो इसके लिए ज़रूरत है, तो ये जो paving a truly green economy path है, जो आपको एक वास्तव में ग्रीन इकोनॉमी पाथ बनाना है, इसके लिए ज़रूरत है, नीड है इसके लिए, है ना, इसके लिए ज़रूरत है कंसिस्टेंट एफर्ट की। और ये जो चीज़ है इसको रिक्वायर है कंसिस्टेंट एफर्ट। दोनों में कोई फ़र्क नहीं है, वैसे दोनों में ही चाहिए का अर्थ दे रहा है। ये भी नीड नेसेसिटी को बताता है, रिक्वायरमेंट है इसका मतलब भी यही बताता है। लेकिन रिक्वायरमेंट जो है जनरली आप यूँ कह सकते हो कि I require, कोई लिविंग बीइंग हो उसके लिए रिक्वायरमेंट हो सकती है, ठीक है। अगर इन दोनों में से ऑप्शन आपको पिक करना हो तो वैसे तो दोनों ही सही हैं, कोई दिक्कत नहीं, दोनों का मतलब भी नेसेसिटेट, नेसेसिटेट करना है, आवश्यक बना देना है। लेकिन फिर भी अगर आपको एक ही पिक करना है इसमें से, तो कोशिश करें कि यहाँ पे नीड वाले को पिक करें, रिक्वायर वाले को रखें लिविंग बीइंग के लिए, ठीक है। ये हो गया तीन प्रश्न। आगे आइए नंबर फोर पे बात करते हैं। दो Cloze Test हम डिस्कस करेंगे आज के सेशन में, है ना, क्योंकि मुझे लगता है कि जिस बच्चे को कॉम्प्रिहेंशन बढ़िया आ जाएगा तो फिर तो आपको अंग्रेजी इतनी मुश्किल नहीं लगेगी जितनी आपको फिलहाल लगती है। आगे है the formalisation of the national green hydrogen mission. तो जो औपचारिकता है, फॉर्मलाइजेशन है, मतलब इसको एक प्रकार से अंतिम रूप देने की प्रक्रिया है। किसको इस नाम दे रखा है एक मिशन को। ये बिगेस्ट सिंगल सेक्टर पुश है, मतलब एक सेक्टर में किया गया सबसे बड़ा प्रयास है ग्रीन ग्रोथ एजेंडा को लेकर जो प्रयास कर रहे हो, जो ग्रीन ग्रोथ का एजेंडा चला रहे हो आप कि सब तरफ हरियाली हो, ये जो ग्रीन ग्रोथ मतलब ग्रीनरी की ग्रोथ हो, इस एजेंडे को लेकर आप जो प्रयास कर रहे हो, तो एक सिंगल सेक्टर विशेष में प्रयास सबसे बड़ा यही है। फिर कह रहा है उन्नीस हजार सात सौ चौवालीस crore dash to green hydrogen can be used. अब इसका मतलब ये है कि ये सब्जेक्ट है, इसको, इसको क्या कर सकते हो, can be used इस्तेमाल कर सकते हो। इसका मतलब यहां तो वर्ब नहीं आएगी, ठीक है ना, ये तो मतलब हुआ कि अगर सब्जेक्ट इसको मान रहे हो तो वर्ब तो ये नहीं आएगी। तो आप अगर वर्ब नहीं लगा सकते तो फिर क्या लगाओगे? तो देखो उन्नीस हजार सात सौ चौवालीस करोड़, अब ये क्या है, ये अवेटेड है क्या? अवेट का मतलब होता है इंतजार करना, ठीक है। तो क्या उन्नीस हजार सात सौ चौवालीस करोड़ जिसका कि इंतजार है इसके लिए, है ना, या फिर क्या एलोकेटेड आवंटित करना, डिस्ट्रीब्यूट करना, बांटना, तो वो पैसा जो कि आवंटित किया गया है इसके लिए। डिक्टेट का मतलब होता है ऑर्डर या इंस्ट्रक्ट, या तो आदेश देना या निर्देश देना, ऑर्डर या इंस्ट्रक्ट। तो क्या ये मतलब है? डोनेशन, क्या इसका मतलब ये है डोनेशन?
तो उन्नीस हज़ार सात सौ चौवालीस करोड़ का जो यहाँ पे है, तो एक बात तो काटे डिक्टेट तो नहीं आएगा जिसका आदेश दिया गया है। डिक्टेट का मतलब तो एक प्रकार से डिक्टेटर बनता है इससे, तो एकदम स्ट्रिक्ट जो आदेश होता है ना उसको बोलते हैं डिक्टेट करना। तो उन्नीस हज़ार सात सौ चौवालीस करोड़ का या तो आवंटित किया गया पैसा होगा, डोनेशन हो सकता है कि यह देखो अवेटेड यहाँ पे आना नहीं चाहिए, ठीक है। तो वो पैसा अवेटेड क्यों नहीं आया, क्योंकि इंतजार करना मीनिंग है, तो पैसों का इंतजार यहाँ पे कोई रेफरेंस बैठेगा नहीं। जो पैसा आपको डोनेट किया गया है, जो पैसा आपको आवंटित किया गया है, ये बैठता है। तो उन्नीस हज़ार सात सौ चौवालीस करोड़ जो कि ग्रीन हाइड्रोजन के लिए किया, मतलब टू ग्रीन हाइड्रोजन, तो एलोकेटेड और डोनेशन, अभी आगे कह रहा है बी यूज्ड इन पार्ट, इसका इस्तेमाल किया जा सकता है पार्ट में, आंशिक रूप से, किस रूप में, वीजीएफ के रूप में, किस लिए, ताकि डिमांड बनाई जा सके। डिमांड किसकी, ग्रीन हाइड्रोजन की, किस माध्यम से, इस strategic interventions for green hydrogen transition fund के माध्यम से। तो आप देखिए डोनेशन जो होता है ना, वो तो कोई अब ये होता कि कोई एनजीओ है या फिर कोई ऐसी समाज की कोई स्कीम होती, समाज की बात करते तब करते। ये तो बजट स्कीम की बात आपने की है, पहले पहले बजट की बात की, बजट स्पीच में ऐसा सब हुआ है। तो बजट में तो क्या होता है कि एक सेक्टर विशेष को पैसा आवंटित किया जाता है कि हाँ इस सेक्टर के लिए इतना पैसा हमारे पास इस बार रहेगा इस वित्त वर्ष में। तो आप यहाँ पे आंसर क्या करेंगे, अलोकेटेड, ठीक है। और फिर क्या कह रहा है, to create demand. Demand, demand के साथ वैसे तो प्रेपोजिशन लगता ही नहीं है, लेकिन तब नहीं लगता है जब ये वर्ब होती है। वहां पे देखेंगे आप क्रिएट दे रखा है और क्रिएट के साथ में ये जो है नाउन है, और जब डिमांड नाउन हो तो इसके साथ में हम क्या लगाते हैं, फॉर लगाते हैं। तो क्रिएट डिमांड फॉर, है ना, डिमांड यहाँ पे क्रिएट करनी है किसके लिए, ग्रीन हाइड्रोजन के लिए, किस माध्यम से, इस फंड के माध्यम से। आगे कह रहा है to promote the manufacturing, promote करना मैन्युफैक्चरिंग को, मैन्युफैक्चरिंग का मतलब निर्माण है। ऑफ इलेक्ट्रोलाइजर्स, इलेक्ट्रोलाइजर का मतलब होता है एक, ये एक प्रकार से आ, कह सकते हो कि कोई इक्विपमेंट होता है, यूं कह दीजिए। और इससे होता क्या है, इससे हाइड्रोजन बनाई जाती है केमिकल प्रोसेस से, ठीक है। ये कोई मशीन होती है जिससे हाइड्रोजन बनाई जाती है इलेक्ट्रो केमिकल प्रोसेस के माध्यम से, उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोलाइजर्स। तो कह रहा है कि इलेक्ट्रोलाइजर्स का मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट करना, allocations dash the PLI scheme, तो जो आवंटन, अब देखो इसके अकॉर्डिंग भी वहां पे एलोकेटेड आ जाता, जो आवंटन है, आवंटन किसके स्कीम में, इस स्कीम के तहत। तो जब भी किसी स्कीम के तहत हम बात करते हैं, इस स्कीम के तहत ये आवंटित किया गया ऐसा कुछ कहते हैं, तो अंडर का प्रयोग किया जाता है। तो to promote manufacturing of electrolysers, electrolysers के मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट करने के लिए एलोकेशंस, और किसके अंडर, पीएलआई स्कीम के अंतर्गत वो एलोकेशंस, वो आवंटन क्या होने चाहिए, फोकस। और फोकस में क्या लगाते हैं, ऑन लगाते हैं। ये तो आपका पता ही होगा पहले से, अगर आप जानते हो, अखबार पढ़ा हो मेरे साथ, आपने एडिटोरियल पढ़ा हो, तो आप समझते हैं कि फोकस के साथ में किसका प्रयोग करते हैं, उनका। तो ये तो आगे पढ़ने की जरूरत है नहीं। तो ये तो आपका हुआ पहला Cloze Test. अब आ जाते हैं हम दूसरे Cloze Test में।
दोनों ही न्यूज़पेपर से बनाए हुए हैं, तो आपको थोड़ा सा आइडिया लग पाएगा कि हाँ इस प्रकार की चीज़ें एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। The budget speech in the year, तो बजट स्पीच जो है in the year dash general election, कौन सा साल जो कि जनरल इलेक्शन के एगो तो आएगा नहीं, एगो तो वैसे भी हम सेकंड फॉर्म के साथ लगाते हैं, एडवर्ब होता है, एडवर्ब ऑफ टाइम है, है ना, एगो तो आएगा नहीं। होल्डिंग का मतलब है in the year holding a general election, तो बजट स्पीच वो साल जो कि जनरल इलेक्शन होल्ड कर रहा है, जबकि आपको पता है कि बजट स्पीच जो आया है उसमें हम ऐसा नहीं कह सकते कि इस साल के अंदर बजट स्पीच होने वाला, वैसे भी, अ, ईयर जो है वो होल्ड नहीं कर पाएगा जनरल इलेक्शन को, इसलिए ये नहीं आना चाहिए। टेकिंग तो ये भी नहीं आ सकता क्योंकि इसका सब्जेक्ट, इसका वर्ब चाहिए आपको, मतलब एक प्रकार से वैसे तो वर्ब नहीं, इसका एडजेक्टिव चाहिए यूँ कह सकते हो। तो बजट स्पीच कौन सा, उसकी विशेषता बताने वाला शब्द चाहिए, तो ये यहाँ पे फिट बैठता है प्रीसीड। प्रीसीड का मतलब क्या होता है, कम बिफोर। तो वो वर्ष जो कि जनरल इलेक्शन से पहले वाला वर्ष है, ठीक है, आम चुनाव जो होने हैं उससे पहले वाले वर्ष में, मतलब 2024 में आम चुनाव, 2023 में अभी बजट आया है, है ना, एक साल पहले, तो इस बजट में ये जो बजट स्पीच है, ये इसकी वर्ब, ये स्पीच इज यूजुअली वन, ये कुछ सामान्य रूप से ऐसा स्पीच है जिसमें सीक किया गया है, चाहा गया है, कोशिश की गई है to dash as wide as dash swathe of society as possible. Swathe का मतलब होता है large part of land, large part, बड़ा हिस्सा, ठीक है। तो टू क्या कोशिश की गई है, to dash as wide, to enrage, क्या बजट स्पीच में क्या कोशिश की गई है, कोशिश की गई इसका मतलब अच्छे की कोशिश की गई है। भी बजट स्पीच जो पार्टी देगी, जो वित्त मंत्री जैसे हमारे निर्मला सीतारमन है, वो स्पीच देंगी, तो इसका मतलब मान के चलो कि वो कोशिश ये करेंगे ना कि भाई, आ, हम सारे जो सेक्टर हैं उनको हम खुश रखें, है ना। तो यहाँ पे एनरेज तो गुस्सा दिलाना होता है, एनरेज का मतलब नहीं पता हो तो लिख लेना, मेक एंग्री होता है, तो ये तो नहीं आ सकता। फ्रिज का मतलब जमाना होता है, फ्रिज का मतलब स्थिर कर देना, कांस्टेंट कर देना होता है। अपीज का मतलब शांत करना होता है, खुश करना होता है। हिंडर का रुकावट डालना होता है, हिंडर का एक सिनोनिम नोट कर सकते हैं ऑब्स्ट्रैक्ट। तो यहाँ पे क्या आएगा देख के सोच के देखो, तो यहाँ पे आ जाएगा बजट स्पीच जो कि किस साल में है, आम चुनाव के पहले वाले वर्ष में। ये वाह सामान्यतया एक ऐसा स्पीच है जिसकी चाहत ये थी कि क्या किया जाए, अपीज किया जाए, क्या किया जाए, अपीज किया जाए, खुश किया जाए, किसको, उतने बड़े सेक्टर को समाज के जितना संभव हो सके। तो एज वाइड डैश स्वैद। अब आपको एक बात बता दूँ कि टू अगर सेंटेंस में है या एज सेंटेंस में है या how sentence में है या फिर सो है, ये कुछ एडवर्ब्स हैं, टू, एज, how और सो। ये एडवर्ब्स अगर सेंटेंस में हैं तो देखो सेंटेंस का स्ट्रक्चर बने, जैसे मान लो नाउन है और उसके पहले एडजेक्टिव है और उसके पहले एडवर्ब है, मान लीजिए ऐसा है।
तो एडवर्ब तो बता ही रहा हूँ कि टू एज how या सो हो। तो ऐसे केस में नाउन से पहले हम आर्टिकल प्लेस करते हैं। नाउन से पहले क्या लगाते हैं? एक आर्टिकल लगाते हैं। तो यहाँ पे एज वाइड स्वेद, तो यहाँ पे स्वेद तो क्या है? नाउन है, और वाइड क्या है? एडजेक्टिव है, और एज क्या हो गया? एडवर्ब। तो यहाँ पे आर्टिकल लगेगा स्वेद से पहले अस्वेद, इसके साउंड को देखते हुए तो ए लगेगा। एन तो इसका साउंड वाउल साउंड तो है नहीं कि एन लगा दें। द तब लगाते हैं जब हम स्वेद की बात करते हैं, तो स्वेद के बारे में कुछ डिस्क्रिप्शन नहीं है। अब आप ये कहें कि समाज का है तो ये ठीक है, समाज का एक पार्ट, समाज का एक हिस्सा, उस हिस्से की पर्टिकुलर बात नहीं है, इसलिए हम द की ओर नहीं जाएंगे और नो आर्टिकल वाला यहाँ पे होगा नहीं, क्योंकि ये लगेगा ऐसे एक रूल पढ़ते हुए, कॉन्सेप्ट पढ़ते हुए आप आर्टिकल में। फिर आगे क्या कह रहा है? आगे कह रहा है it allows that, it follows that. अब ये जो भाषण है, बजट स्पीच है, इसमें आगे क्या दे रखा है कि मिनिस्ट्रीज, मंत्रालय, कौन से मंत्रालय? That is ministries के लिए है, वो मंत्रालय जो bulk of research and development, जो आर एंड डी को करता है, क्या करता है? बनाता है। क्या मंत्रालय बनाता है इसको? बल्क मतलब बहुत बड़ा हिस्सा, या कवर करता है। तो मिनिस्ट्रीज के साथ में मेक्स तो वैसे भी नहीं आएगा, ग्रामर से मिनिस्ट्रीज प्लूरल है, एस आ रखा है, कट जाएगा। बचे तीन। तो क्या मिनिस्ट्रीज जो हैं कवर करती हैं इस आर एन डी को, या फंड करती हैं, या एक्सप्लोर करती हैं? देखो ये तो खुद ही रिसर्च वाला विभाग है, तो ये तो क्या एक्सप्लोर करेगी इसको। मिनिस्ट्री क्या कर सकती है? मिनिस्ट्री या तो इसको चला सकती है, ये कह सकते हो, है ना, या यहाँ पे कवर तो कैसे करोगे इसको? कवर करती है तो तो आएगा नहीं, फंड आ सकता है। फंड इसलिए क्योंकि मतलब ये बजट की बात कर रहा है, और बजट की बात कर रहा है तो ये आगे बजट कह रहा है कि जो मिनिस्ट्रीज, वो मिनिस्ट्रीज जो आर एन डी का बहुत बड़ा हिस्सा फंडिंग यहाँ से आती है, है ना, वो मंत्रालय जहाँ से फंडिंग आती है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या आ जाएगा? फंड। कवर करना मतलब एक प्रकार से इस चीज़ को ये अपने अधीन लेना। वैसे तो हो सकता है कि इसके अधीन ही आता है, लेकिन मिनिस्ट्रीज के अधीन कैसे आएगा? एक मिनिस्ट्री होती है, एक विभाग होता है, वो जाके किसी चीज़ को कवर करता है या वो जाके उसके कामकाज को संभालता है। यहाँ मिनिस्ट्रीज हैं, इसलिए मतलब फंडिंग हो सकती है। तो ये वो मिनिस्ट्री जो कि बल्क जो है आर एन डी का फंड करता है टू, वो मिनिस्ट्री भी वुड सी, वो देखेगी a healthy dash in allocation. क्या देखेगी? हेल्दी आ रहा है तो पॉजिटिव है, तो यहाँ वर्ड भी कैसा आएगा? पॉजिटिव आएगा। तो देखो स्लम्प मंदी को बोलते हैं, डिक्रीज है वो कमी को बोलते हैं। तो क्या जो आवंटन होगा पैसे का, और यहां से भी समझ सकते हैं कि फंड आएगा, अलोकेशन दे रखा है, आवंटन दे रखा है। तो इसमें ये भी देखेगा कि इसमें भी एक्सपीरियंस ये होगा कि आवंटन जो है उसमें क्या आएगा, मतलब उछाल आएगा या फिर कमी आएगी। कमी तो आएगी नहीं, हेल्दी आ रखा है, पॉजिटिव वर्ड है। रिटर्न, रिटर्न आएगा तो रिटर्न्स होता है मुनाफा, ठीक है, रिटर्न तो खैर वापसी को ही बोलते हैं। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या आ जाएगा? जंप, मतलब इसमें उछाल आएगा इस आवंटन में भी।
और आगे दे रखा है the ministry of science and technology, जो ये मंत्रालय है, विज्ञान और तकनीक मंत्रालय है, इसने रिसीव किया है। क्या रिसीव किया है? इसने रिसीव किया है आवंटन कितना? इतने करोड़ रुपए का इस साल। और ये जो है ये 15 परसेंट ज़्यादा है पिछले साल के, मतलब पिछले अनुमान के तुलना में। फिर भी, अब फिर भी लगाया है, इसका मतलब कहानी कुछ अलग आएगी, है ना भाई। यहाँ तो बढ़ोतरी की बात कर रहा है और हाउएवर जो है वो एडवर्सेटिव एक वर्ड है, विरोधाभासी शब्द है, तो यहाँ अगर इंक्रीज हो रहा है तो आगे क्या होगा? तो कह रहा है कि 2021-22 और 22-23 के बीच में जो मिनिस्ट्री है, कौन सी? यही मिनिस्ट्री हैड सीन, इसने देखा था 3.9 परसेंट का क्या? 3.9 परसेंट का डिक्रीज, क्योंकि ये इंक्रीज, जंप और स्पाइक तीनों एक ही हैं, इन तीनों का मतलब उछाल है, तो यहाँ पे डिक्रीज आ जाएगा, इसने कमी देखी है, ठीक है, तो यहाँ पे आपका आंसर ये होगा।